एक रिपोर्ट के अनुसार पूरे भारत में एक व्यक्ति को प्रतिदिन औसतन 50 से ज़्यादा ईमेल प्राप्त होते हैं और दिन के वो चार से पाँच मिनट या दस मिनट या बीस मिनट वो उन ईमेल को पढ़ने में और लगभग एक घंटा उन ईमेल का आंसर देने में लगा ही लेता है। और 90 प्रतिशत लोगों के पास में एक से अधिक ईमेल आईडीज होती हैं अलग अलग वेबसाइट्स पर, जैसे Outlook पर, जीमेल पर, हॉटमेल पर, और वो सारी ईमेल आईडी को अलग अलग लॉगिन करके मैनेज करता है और ये दिन का बहुत सारा टाइम बर्बाद कर देता है। इस video में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप ये सारे ईमेल्स को एक जगह बिना ब्राउजर को ओपन किए मैनेज कर सकते हैं। और ये सारा काम करता है Microsoft Outlook. अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो बिगिनर से एडवांस लेवल तक की सारी जानकारी इस video में आपको मिलने वाली है और साथ में बहुत ही सरल शब्दों में बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स भी मिलने वाले हैं। आपके ईमेल का बहुत ही सरल तरीके से मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है बिना ब्राउजर को ओपन किए, बिना बार बार लॉग इन किए, कैसे आप अपने सारे ईमेल अकाउंट को एक ही जगह पर मैनेज कर पाएँगे, बस यही जानेंगे हम इस video में और कैसे यूज करेंगे हम Microsoft Outlook के बेहतरीन फीचर्स को। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Microsoft Outlook ने अभी फिलहाल में ही Outlook को अपडेट भी किया है और उसके अंदर बहुत सारे नए फीचर्स भी ऐड किए हैं और उसका इंटरफेस भी चेंज किया है। तो जब पहली बार हम Microsoft Outlook को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमें दिखाई देगा। अगर आपका माइक्रोसॉफ्ट पर अकाउंट है तो पहले से आप Outlook में लॉगिन हो ही गए होंगे। अगर नहीं है अकाउंट तो कैसे Outlook में अपना ईमेल आईडी जोड़ना है, सबसे पहले हम उसका तरीका जान लेते हैं। सो, इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे दिए गए ऑप्शन, वैसे ही ऑप्शन आपको यहाँ पे ऊपर दिखाई दे जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन दिखाई देगा add all your email account. तो देखो यहाँ पे Outlook का भी आ गया, जीमेल भी आ गया, याहू भी आ गया, और अगर और किसी ईमेल सर्विस पे आपका अकाउंट है तो उसका ऑप्शन भी यहाँ आ जाएगा। वैसे इन्होंने लिख रखा है 365 जीमेल, याहू, आई क्लाउड, आई मैप, बहुत सारे अकाउंट्स को आप यहाँ पे ऐड करा सकते हो। अब अपना अकाउंट ऐड कराने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे अपना जो ईमेल आईडी है वो टाइप करना है। अब वो ईमेल आईडी चाहे जीमेल का हो चाहे याहू का हो, उसको आप पूरा यहाँ पे एंटर कर दीजिए। इसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद देखिए ये कहेगा कि अगर आपका जीमेल अकाउंट है तो उसको यहाँ ऐड कराने के लिए सिंक्रोनाइजेशन की आवश्यकता पड़ेगी, यानी सिंक करेगा, वहाँ से डेटा लेगा। तो इसके लिए आपको उसके लिए परमिशन देनी पड़ेगी। तो यहाँ से हम इसे कंटिन्यू करेंगे और ऐसा करते ही जो आपका ईमेल अकाउंट है आपके ब्राउजर में ओपन हो जाएगा। परमिशन देने के लिए आपको यहाँ पे दोबारा से अपना ईमेल आईडी एंटर करना है, उसके बाद पासवर्ड डालना है जिससे वो लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ से हम ईमेल आईडी पासवर्ड डाल देते हैं और लॉगिन कर देते हैं। तो यहाँ से इस तरह से माइक्रोसॉफ्ट की सर्विस को आपको परमिशन देनी है, इसे हम यहाँ से अलाउ कर देंगे और कुछ देर यहाँ पे वेट करेंगे, फिर दोबारा से यहाँ से इसे कंटिन्यू करेंगे।
तो ऐसा करते ही आपका जो ईमेल आईडी है वो देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देने लग जाएगा। अभी मैंने यहाँ पे दो ईमेल एड्रेस या दो ईमेल सर्विस यहाँ पे ऐड करी है। पहली मेरी माइक्रोसॉफ्ट का ईमेल है और दूसरा मेरा एक जीमेल अकाउंट है। आप इसके बाद में जितने चाहे उतने ईमेल अकाउंट्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब इसका इंटरफेस हम समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो बहुत नीट एंड क्लीन इंटरफेस है। पहली चीज़ तो आपको अब बार बार अपने ईमेल अकाउंट में लॉगिन करने की आवश्यकता नहीं है अपने डेस्कटॉप से। आपको ब्राउजर ओपन करने की जरूरत नहीं है, आप सीधे सीधे Outlook ओपन करिए और इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। दूसरा, अगर आपके इनबॉक्स में जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, अब ये मेरे पास इनबॉक्स आ गया, इधर जैसे क्लिक करेंगे मेल पर तो यहाँ पर आपको inbox, junk mail, draft, send email, delete item और आर्काइव का एक फोल्डर दिख जाएगा। ईमेल पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपके सारे मेल आ जाएंगे और यहाँ पे जैसे किसी भी मेल को अगर आप पढ़ना चाह रहे हो तो उस पर जैसे आप क्लिक करोगे इस तरह से, वैसे ही आपको यहाँ पे ईमेल पढ़ने को भी मिल जाएगा। साइड में एक ऑप्शन आ जाएगा जिससे आप मेल पढ़ पाओगे। तो एक बड़ा आसान तरीका है Outlook से सारे मेल पढ़ने का। आपको सिर्फ क्लिक करते जाना है, आपको साइड में आपकी जितने भी ईमेल्स हैं उनके प्रीव्यूज यहाँ पे दिखने शुरू हो जाएंगे इस तरह से, ठीक है। और अगर नया ईमेल आपको बनाना है तो ऊपर यहाँ पे न्यू ईमेल का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे न्यू ईमेल का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे ऊपर आपको सेंड का ऑप्शन दिखेगा जो रेड कलर का बटन है। यहाँ पे फ्रॉम में आपका ईमेल एड्रेस दिखाई देगा और टू में आपको वो ईमेल एड्रेस डालने हैं जिनको आपको मेल भेजना है। अब इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपने कुछ कॉन्टैक्ट सेव कर रखे हैं तो आपको बार-बार उनके एड्रेस टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो मैं कितना बढ़िया तरीके से आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पे सिर्फ आपको टू पे क्लिक करना है। जैसे आप टू पे क्लिक करेंगे तो आपके ईमेल अकाउंट में जितने भी ईमेल एड्रेस सेव होंगे, जितने भी कॉन्टैक्ट सेव होंगे, उन सब की जो लिस्ट है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। अब आपको जिन जिन लोगों को मेल भेजना है बस यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, वो सारे ईमेल एड्रेस सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ से सिर्फ इसको सेव कर देना है और एक साथ सारे ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट डाल देना है, उसके बाद में आपको जो ईमेल है वो टाइप कर देना है। अब जैसे ही आप सब्जेक्ट और मेल वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो बिल्कुल एम एस वर्ड की तरह ऊपर यहाँ पे फॉर्मेटिंग बार आपके सामने आ जाएगा। इसमें हमको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे हमें होम मेन्यू मिल जाएगा जिसमें कट, कॉपी, पेस्ट, इधर आपको फॉर्मेट प्रिंटर का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे फॉन्ट और फॉन्ट साइज का ऑप्शन है, बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन है, टेक्स्ट हाईलाइट करने का ऑप्शन है। और मैं समझता हूँ कि एम एस वर्ड के अंदर जितने ऑप्शन आते हैं, एक मेल को जितना खूबसूरती से आप बना सकते हो वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ ऊपर ही दिख जाएंगे। इसके बराबर में यहाँ पे ड्रॉ का ऑप्शन दिखेगा जिससे आप कोई भी चीज़ यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। कैनवास पे यहाँ पे इस जगह कुछ भी इस तरह से ड्रॉ कर सकते हो और उसके बाद उस कैनवास को सेंड कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी समझ में आ गई होंगी।
क्या आपको पता है कि आप ये video देखने के बाद आप में से कोई पांच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम Pandrive Courses पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको video के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको ज्वाइन Pandrive Course का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
इससे आप पहुंच जाएंगे हमारी ऑफलाइन Pandrive Course की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक Pandrive Course दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पांच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा।
इसके बाद में यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखता है इंसर्ट का। इंसर्ट में से आप कोई फाइल अपने कंप्यूटर से यहाँ पे अटैच करा सकते हो और यहाँ पे आपको मिल जाता है सिग्नेचर का ऑप्शन। तो अगर मेल के साथ में आपको सिग्नेचर भी करने हैं तो सिंपल यहाँ पे सिग्नेचर पे क्लिक करना है और अगर आपने सिग्नेचर ऐड किए होंगे तो वो यहाँ पे आपके मेल के अंदर ऐड हो जाएंगे। यहाँ से आप पिक्चर, इमोजी और टेबल भी अपने मेल के साथ में ऐड करा सकते हो। तो ये एक बहुत ही गजब का एक टूल है कि इतनी ज़बरदस्त टूल्स आपको मेल लिखने के लिए यहाँ पे मिल रहे हैं, ये और किसी ईमेल क्लाइंट पे नहीं दिखाई देंगे। ठीक है, तो ये सब कुछ करने के बाद में आपको यहाँ पे सेंड का ऑप्शन दिखेगा। अब यहाँ भी दो चीज़ें हैं, अगर यहाँ सेंड पे आप जाते हैं तो एक बार में जैसे अभी आपको मेल भेजना है आपने भेज दिया, अगर आज का मेल आपको कल भेजना है, मेल को शेड्यूल करना, वो भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पे सिंपल आपको ये एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पे शेड्यूल सेंड का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे मान लो आपको टुमारो मॉर्निंग आठ बजे भेजना है तो आप इस पे क्लिक करो, ये अपने आप सेलेक्ट कर लेगा। और अगर संडे मॉर्निंग में भेजना है तो यहाँ पे क्लिक कर दो। और अगर और कोई कस्टम टाइम है आपको तो आपको यहाँ से आगे वाली सारी डेट्स दिख जाएंगी। यहाँ से आप वो कस्टम टाइम सेलेक्ट करके, डेट सेलेक्ट करके सेंड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे शेड्यूल सेंड का ऑप्शन आ जाएगा और वो मेल उतने तारीख को उतने टाइम पे ही भेज दिया जाएगा। तो ये तो सारा हो गया मेल भेजने का प्रोसेस। इसके बाद में यहाँ हम इसके कुछ ऑप्शन और समझ लेते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर आपको अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पे आपको आपके ईमेल अकाउंट्स दिख जाएंगे। अब जैसे आपने वहां से अकाउंट ऐड किया था, आप यहाँ से भी चाहो तो कोई और अकाउंट, एक और अकाउंट यहाँ पे ऐड करा सकते हो। यहाँ पे नीचे आपको ऑटोमेटिक रिप्लाई का ऑप्शन दिखेगा। अब किस ईमेल एड्रेस पे आपको ऑटोमेटिक रिप्लाई लगाना है उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। देखो कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो माइक्रोसॉफ्ट सिर्फ अपनी ही मेल आईडी के साथ में देता है।
वो जीमेल या अदर ईमेल्स पर नहीं दे सकता, क्योंकि उसके ईमेल क्लाइंट की जो सर्विसें हैं वही सर्विस दे पाएंगे। तो मैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट सेलेक्ट करके रखता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या-क्या सर्विस आपको यहाँ पे और मिल सकती हैं। सो यहाँ पे ऑटोमेटिक रिप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे रिप्लाई को आप ऑन करेंगे। अब जब भी आप छुट्टी के लिए गए, मानो दो दिन तीन दिन आप ऑफिस में नहीं हैं और आपको उस टाइम पे जितने ईमेल आते हैं आपको उनको ऑटोमेटिक रिप्लाई करना है, कुछ आपको जानकारी देनी है, तो आप यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लो, स्टार्ट टाइम और एंड टाइम दोनों जगह आप डेट के साथ में टाइम भी सिलेक्ट कर सकते हो और नीचे आपको यहाँ पे एक मैसेज टाइप कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन और दिख जाएगा, send reply only to contact. अगर इस पे टिक लगा देते हो तो केवल उन लोगों को मेल भेजा जाएगा जो आपके कॉन्टैक्ट में सेव हैं, और इसे टिक हटा देते हो तो जितने भी मेल आपके मेल पर आएंगे सबको ईमेल भेजा जाएगा। इसके बाद जैसे आप इसे यहाँ से सेव करेंगे तो ऑटोमेटिक रिप्लाई काम करने लग जाएगा और यहाँ से अगर आप इसे बंद कर देंगे तो ऑटोमेटिक रिप्लाई बंद हो जाएगा। इसके बाद आता है सिग्नेचर का ऑप्शन। अब यहाँ पे ईमेल सिग्नेचर में बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, मैंने एक वीडियो बनाया था कि कैसे आप अपने प्रोफेशनल ईमेल सिग्नेचर्स बना सकते हो। उस वीडियो का थंबनेल आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, एक बार जाके देखो, बहुत खूबसूरत सिग्नेचर्स आप बना सकते हो। अब वही सिग्नेचर आपको सिंपल यहाँ पे लाके पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे जिस ईमेल के लिए आपको साइन बनाने हैं उस ईमेल के लिए आप साइन यहाँ से बना लो और यहाँ पे आपको अपने सिग्नेचर का एक नाम दे देना है, नीचे साइन कर देने हैं। और यहाँ पे देखो नीचे दो ऑप्शन आपको दिखेंगे, फॉर न्यू मैसेज पे नो सिग्नेचर का ऑप्शन है, फॉर रिप्लाई पे भी नो सिग्नेचर का ऑप्शन है। अब जैसे आप यहाँ से नाम दोगे, ठीक है, और यहाँ पे साइन डाल दोगे, मैंने यहाँ पे साइन भी डाल दिया, उसको मैं यहाँ से फॉर्मेट कर देता हूँ और इधर से सेव कर देता हूँ, ठीक है। अब जैसे ही आप यहाँ पे सेव कर दोगे अपने साइन को तो यहाँ पे फॉर न्यू मैसेज के लिए ये सिग्नेचर आ जाएगा और रिप्लाई और फॉरवर्ड के लिए भी यहाँ पे सिग्नेचर आ जाएगा। आप अपने हिसाब से दोनों सेटिंग्स के लिए अलग-अलग सिग्नेचर भी बना सकते हो। मानो आपको न्यू मैसेज के लिए कोई और सिग्नेचर रखना है और रिप्लाई और फॉरवर्ड के लिए कोई और साइन रखना है तो आप यहाँ से रख सकते हो। अगर आप इसको डिलीट करना चाह रहे हो तो यहाँ से सिंपली आपको डिलीट कर देना है। इसके बाद आ जाता है कैटेगरी का ऑप्शन, मैं इसको भी यहाँ से डिस्कार्ड करके आगे बढ़ूंगा। अब यहाँ पे हम अपनी ईमेल्स को अलग-अलग कैटेगरी में रख सकते हैं। उसके लिए ब्लू कैटेगरी, ग्रीन कैटेगरी इन्होंने बना रखी है। आप अपने जैसे कैटेगरी बनाना चाहो या जो नाम देना चाहो वो यहाँ से आप दे सकते हो। तो Outlook को आप अपने मोबाइल डिवाइस में भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप इस ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पे नीचे आपको एक क्यूआर कोड का ऑप्शन दिखेगा, एक साइन इन का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ से Outlook ऐप को डाउनलोड करने का भी ऑप्शन दिखेगा। इसके बाद यहाँ पे अगर आपने इनका प्लान ले रखा है स्टोरेज का, तो वो स्टोरेज भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आपके इस वाले मेल पे कितना स्टोरेज है और जीमेल का स्टोरेज यहाँ पे नहीं दिखाएगा, ठीक है, क्योंकि जीमेल का जो फुल एक्सेस है, फुल कंट्रोल है, वो इनके पास में नहीं है। इसके बाद यहाँ पे आ जाता है जनरल ऑप्शन, जिसमें लैंग्वेज और टाइम का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आप अपनी भाषा को सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे जो इनकी थीम है उसका ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो थीम को आप डार्क भी कर सकते हो इस तरह से और लाइट भी कर सकते हो, और अगर आपको और कोई अल्ट्रा मॉडर्न थीम चाहिए तो आप यहाँ से भी उसे सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे मिल जाता है नोटिफिकेशन का ऑप्शन कि आपके जितने भी मेल आएंगे अलग-अलग ईमेल पे, आपको चाहिए कि भाई डेस्कटॉप पे कॉर्नर में उनका नोटिफिकेशन आता रहे, तो उसके लिए भी आप यहाँ से इस नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हो। अब आपको नोटिफिकेशन किस किस चीज़ के चाहिए, ईमेल का चाहिए, कैलेंडर का चाहिए, डॉक्यूमेंट का चाहिए, तो वो भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से नोटिफिकेशंस को सेट कर सकते हो। मानो मुझे ईमेल्स का ही नोटिफिकेशन चाहिए तो मैं यहाँ से इसे ऑन करूँगा और यहाँ से सेव कर दूंगा। इसके बाद यहाँ पे आ जाता है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, जिसमें आपको कीबोर्ड शॉर्टकट्स मिल जाएंगे, Outlook फॉर विंडोज़ के, Outlook फॉर टैब के, और टर्न ऑफ कीबोर्ड शॉर्टकट्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इसके बाद यहाँ पे एडजस्ट टाइमिंग का ऑप्शन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका डेटा और प्राइवेसी का ऑप्शन दिख जाएगा। आप अपने पूरे जो मेल बॉक्स है उसको एक्सपोर्ट भी करा सकते हो। यहाँ पे आपको दिख जाएगा सर्च का ऑप्शन कि किस तरह से जो आपके Outlook है वो आपकी ईमेल्स को सर्च करेगा। तो यहाँ पे जो सर्च है उसका स्कोप हम यहाँ से सेट कर सकते हैं, जैसे all folder when searching from inbox, इस पर अगर टिक लगा देंगे तो वो सारे folders के अंदर सर्च करने लग जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ईमेल का ऑप्शन। ईमेल के ऑप्शन में यहाँ पे लेआउट, उसके बाद कंपोज और रिप्लाई। कंपोज और रिप्लाई में ऑलवेज शो बीसीसी और ऑलवेज शो फ्रॉम आपको अगर लगा के रखना है तो आप दोनों चीज़ों को यहाँ से ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे मैसेज आपको एचटीएमएल में बनाना है या प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट में बनाना है वो ले सकते हैं। डिफ़ॉल्ट फॉन्ट और फॉन्ट साइज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। पॉपअप सेटिंग को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और रिप्लाई और ऑल रिप्लाई को भी यहाँ से टिक लगा के एक ही बार में सेलेक्ट कर सकते हैं। स्मार्ट सजेशन का ऑप्शन ये है, जब भी आप मेल टाइप कर रहे होंगे तो ये अपनी तरफ से आपको स्मार्ट सजेशन देगा। अटैचमेंट वाले फीचर पे आप चले जाएंगे तो यहाँ पे ये आपको वार्न करेगा कि अगर आपने मैसेज टाइप किया है और उसमें कोई अटैचमेंट फाइल नहीं है तो ठीक है। यहाँ पे आप कुछ रूल्स बना सकते हो। रूल्स क्या कि जैसे कोई भी आप ईमेल पढ़ रहे हो या कोई भी आप एक्शन ले रहे हो तो उस एक्शन के अगेंस्ट क्या दूसरा एक्शन होना चाहिए, वो उसे हम रूल्स कहते हैं, ठीक है। तो हम आपको आगे रूल्स बताएंगे कैसे कैसे क्या कर सकते हैं, लेकिन बहुत खूबसूरत चीज़ें इसमें दी गई हैं, उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। यहाँ आपको आपकी जंक ईमेल का जो पूरा लिस्ट है वो दिख जाएगा, यानी जो ऐसे मेल होते हैं जो आ जाते हैं, पड़े रहते हैं, जिन्हें आप नहीं पढ़ते हैं, कुछ स्पैम मेल होते हैं, वो जंक ईमेल के अंदर चले जाते हैं, उन्हें आप ब्लॉक भी कर सकते हो और डिलीट भी कर सकते हो। यहाँ पे क्विक स्टेप का ऑप्शन है। क्विक स्टेप क्या है कि अगर आपको मेल पढ़ना है और ऊपर एक ऑप्शन आता है कि भाई ये मैंने मेल पढ़ लिया है या अभी नहीं पढ़ा है, तो यहाँ से आप क्विक स्टेप भी सेट कर सकते हो। तो कैसे करना है, इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको नाम देना है, कुछ भी नाम दे दो, मैं यहाँ पे एक नाम दे देता हूँ क्विक स्टेप का। अब यहाँ से आपको एक्शन सेलेक्ट करना है। एक्शन में मार्क एज रीड, कि भाई मैंने ईमेल को मार्क किया कि मैंने इसे पढ़ लिया है। अब यहाँ पे जैसे आप आओगे तो उसके लिए शॉर्टकट यहाँ पे आप डिसाइड कर सकते हो। तो कंट्रोल शिफ्ट फाइव जैसे आप प्रेस करोगे तो वो जो ईमेल होगा वो मार्क एज रीड में काउंट हो जाएगा खुद से। इसके बाद में यहाँ पे आपको अगला जो ऑप्शन मिलता है वो कस्टमाइज एक्शन का मिलता है। ईमेल के ऊपर ये सारे एक्शंस आपको दिख जाते हैं। तो अगर आपको कोई एक्शन यहाँ पे और सेलेक्ट करना है, जैसे block, create rule, print, translate, ये बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे दे रखे हैं। तो इनको जैसे जैसे आप टिक लगाते जाओगे वैसे वैसे ये एक्शन आपके मेल में अटैच होते जाएंगे, आपको ऊपर ही दिखाई देने लग जाएंगे। तो यहाँ पे ईमेल सिंक्रोनाइजेशन का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। अगर आपके Outlook में एक से ज़्यादा मेल है तो आप उसको यहाँ से सिंक कर सकते हो, यानी आपके ईमेल क्लाइंट से Outlook में लेके आ सकते हो। मैसेज हैंडलिंग वाले ऑप्शन के अंदर आप अलग-अलग तरह से अपने मैसेज को हैंडल कर सकते हो। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे देखो ऑप्शन लिखा है empty my delete item folder, तो जैसे क्लिक करोगे, जैसे आप साइन आउट करोगे अपने मेल आईडी से, वैसे ही आपका जो आइटम फोल्डर है वो डिलीट हो जाएगा। ऐसे काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस दे रखे हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको फॉरवर्डिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, मेल फॉरवर्डिंग, यानी आप चाह रहे हो कि Outlook पे जितने मेल आए हैं वो किसी एक दूसरे मेल पर साथ के साथ फॉरवर्ड होते रहे। तो यहाँ से पहले तो आप मेल सेलेक्ट कर लो। तो Outlook के अंदर ये जो मेल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन है ये माइक्रोसॉफ्ट की ईमेल आईडी के साथ ही काम करता है। अब आपको यहाँ क्या करना है, यहाँ पे अनेबल फॉरवर्डिंग पे क्लिक करना है और वो ईमेल एड्रेस यहाँ पे पेस्ट कर देना है या टाइप कर देना है जिस पे आप इस पे आने वाली ईमेल को फॉरवर्ड करना चाह रहे हो, यानी मेल की कॉपी इस पे भी रहेगी और एक कॉपी किसी दूसरे ईमेल एड्रेस पे भी चली जाएगी। तो सिंपल यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस डालना है और देखो नीचे ये टिक जरूर लगा देना, keep a copy of forward message, यानी एक कॉपी आपके पास भी रहे और एक कॉपी किसी दूसरे मेल पर भी चली जाए साथ के साथ। अब ये लास्ट वाला जो ऑप्शन है ये बहुत ही खूबसूरत ऑप्शन है, मेरा फेवरेट है। हमारे ईमेल पे हर दिन हज़ारों मेल आते हैं। हमने बहुत सारी वेबसाइट पे जाके या तो सब्सक्राइब कर रखा होता है या नहीं भी कर रखा होता है, तो बहुत सारे प्रमोशनल ईमेल जाते हैं। अब उन ईमेल एड्रेस की लिस्ट ये सारी निकाल के रख देगा कि भाई कौन-कौन सी सर्विस आपको प्रमोशनल ईमेल भेजती है। सिंगल क्लिक के अंदर आप यहाँ से उन सबको अनसब्सक्राइब कर सकते हो। देखो ये फ्लिपकार्ट मुझे मेल कर रहा है किसी चीज़ से, अब मैं चाह रहा हूँ कि ये जो ईमेल है फ्लिपकार्ट का मुझे ना मिले। सिंपल मुझे क्या करना है, यहाँ से जाना है, अनसब्सक्राइब करना है और फ्लिपकार्ट का जो ईमेल है मेरे पास से आना बंद हो जाएगा। एक एक करके ये सारे जो ईमेल हैं ये मेरे पास से आने बंद हो जाएंगे। मैं जिस भी मेल को अनसब्सक्राइब करूंगा या ब्लॉक करूंगा वो ईमेल दोबारा से मेरे पास नहीं आएगा। ठीक है, इतना आप समझ गए। तो ये आपसे पूछेगा unsubscribe, you will stop receive message from Flipkart. आप यहाँ से बस इसे ओके करेंगे, फ्लिपकार्ट से जो मैसेज है वो आना आपके पास में बंद हो जाएगा। तो आशा है आप समझ गए होंगे कि ढेर सारी ईमेल्स को आप Outlook की मदद से कैसे मैनेज कर सकते हैं, कैसे बहुत सारी ईमेल अगर आपके मेल पर आ रहे हैं तो उनको कैसे स्पैम में डाल सकते हैं, कैसे उनको एक साथ अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके ज़रूर काम आया होगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।